हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि SBI clerk 2019 और SBI PO 2019 का नोटिफिकेशन मार्च या अप्रैल में आने वाला है और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस नोटिफिकेशन का वेट कर रहे हैं। तो banking exams में सबसे बड़ा हर्डल क्या है, सबसे बड़ी जो चीज़ है, सबसे बड़ा जो एलिमेंट है जो स्टूडेंट्स के सिलेक्शन को रोकता है, वो है english सेक्शन, जिसकी वजह से एक स्टूडेंट्स का कभी सेक्शनल कट ऑफ नहीं निकल पाता है और कभी ओवरऑल कट ऑफ नहीं निकल पाता है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए मैंने एक ये सीरीज़ स्टार्ट की है, SBI PO clerk 2019 English series। तो इसमें मैं english के जो लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं, जो नए पैटर्न के क्वेश्चंस हैं, जो टफ क्वेश्चंस हैं Pre और Mains एग्जाम के लिए, उनको मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा सभी स्टूडेंट्स के लिए। और इन वीडियो क्लासेस को मैं हिंदी और english दोनों ही लैंग्वेजेस में अपलोड करूंगा। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप मेरे Blogs भी ज़रूर पढ़ें, फ्री Blogs हैं english सेक्शन के। इसके लिए आपको EXAMINEE.IN इस वेबसाइट पर जाना है, आपको साइन अप या लॉगिन नहीं करना है, सीधे ब्लॉग सेक्शन में जाके इन Blogs को आप पढ़ सकते हैं और इनसे आप बेनिफिट कर सकते हैं। तो ये डबल fillers के क्वेश्चंस इसमें मैंने लिए हैं, डबल fillers नहीं है, ये two words filler हैं। तो चलो इन क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए इन क्वेश्चंस में क्या होता है कि एक वर्ड, एक सेंटेंस यहाँ पर दिया है और इस सेंटेंस में एक फिलर दिया है, ये एक सेंटेंस दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फिलर यहाँ पर दिया है और नीचे दिए हैं वर्ड्स। चार वर्ड्स दे सकते हैं, कभी-कभी पांच या छह वर्ड्स भी दे सकते हैं। तो ये अलग-अलग तरीके से ट्विस्ट करके इन क्वेश्चंस को दिया जाता है। तो इनमें से कोई से भी दो वर्ड्स यहाँ पर फिट हो सकते हैं, ठीक है। तो वही उसके अकॉर्डिंग ही फिर आपका कॉम्बिनेशन बनेगा और उसके अकॉर्डिंग ही फिर आपका आंसर बनेगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस क्लेरिकल एग्जाम्स में कॉमनली पूछे जाते हैं और इस समय पूछे जा रहे हैं। तो इन क्वेश्चंस को हम देखते हैं। Continuing their selling spree foreign investors have. अब देखिए यहाँ पर दो तीन ट्रिक्स मैं बताता हूँ और दो ट्रिक्स ये हैं कि एक तो ग्रामर रिलेटेड वर्ड्स आपको देखना है और एक कॉन्टेक्स्ट रिलेटेड वर्ड्स आपको देखना है। और ये दो ही चीज़ें इसमें चेक की जाती हैं कि आपकी ग्रामर कैसी है और आपका कॉन्टेक्स्ट कैसा है, आप कैसे समझते हैं english, english सेक्शन को या english लैंग्वेज को। अब देखिए यहाँ पर एक वर्ड आया है सेलिंग स्प्री। स्प्री का मतलब होता है जब किसी चीज़ को आप बहुत इंथुजियास्टिकली करते हैं, लगातार करते हैं। सेलिंग स्प्री मतलब लगातार सेल करना, ठीक है, उस चीज़ को। फॉरेन इन्वेस्टर्स हैव, अब हैव यहाँ पर लगा हुआ है तो इसका मतलब है कि यहाँ पर आपको थर्ड फॉर्म चाहिए। तो ये तो ग्रामर हुई कि यहाँ पर आपको थर्ड फॉर्म चाहिए। अब कॉन्टेक्स्ट क्या है, इसमें किस कॉन्टेक्स्ट में इसमें बात हो रही है? इसमें बात हो रही है कि फॉरेन इन्वेस्टर्स की इसमें बात हो रही है, ठीक है। अब यहां पर एक कीवर्ड देखिए, फ्रॉम, ये कीवर्ड है। इस तरह से कीवर्ड्स हम आइडेंटिफाई करते हैं। हमें तीन चीजें देखनी होती हैं, एक ग्रामेटिकल एस्पेक्ट, एक कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से किस तरीके से वर्ड अप्लाई होगा, और एक आपको देखना होता है कीवर्ड। तो यहां पर मैंने तीनों चीजें बताई आपको कि हैव के साथ यहां पर वर्ड, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, कॉन्टेक्स्ट क्या होगा अभी हम देखते हैं, और फ्रॉम ये है आपका कीवर्ड।
तो यदि आप इन्वेस्ट करें तो क्या आप फ्रॉम वर्ड लगा सकते हैं? इन्वेस्टेड, आप इन्वेस्टेड इन बोलेंगे या इंजेक्टेड इन बोलेंगे, इंजेक्टेड इन या invested in. You invest in some company, आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन आप किसी जगह से विड्रॉ करते हैं, यू विड्रॉ फ्रॉम समवेयर, ठीक है। तो यहाँ पर दो वर्ड कौन से आ सकते हैं, एक तो पुल्ड आउट आ सकता है, मतलब उस इन्वेस्टमेंट को खींचना या किसी चीज को बाहर निकालना, और आप विड्रॉन भी बोल सकते हैं, क्योंकि विड्रॉ का मतलब भी होता है खींचना या बाहर निकालना या पैसे को निकालना, और पुल्ड आउट का मतलब भी वही होता है। तो यहाँ पर बी और डी, इन ये दोनों वर्ड्स यहाँ पर आ सकते हैं। इन दोनों वर्ड्स, ये दोनों वर्ड्स ग्रामर के हिसाब से भी यहाँ पर सही है, कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से भी सही है और मीनिंग के हिसाब से भी सही है, दोनों ही ये थर्ड फॉर्म में है। तो बी डी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, बी और डी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा थर्ड। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है और पूरी एक्यूरेसी के साथ इन क्वेश्चंस को आप कर सकते हैं यदि ये ट्रिक्स और यदि जिस तरीके से मैं लॉजिक बता रहा हूँ उस तरीके से आप अप्लाई करते हैं। अब इस सेंटेंस का मीनिंग देखते हैं। इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है? कंटिन्यूइंग देयर सेलिंग स्प्री, मतलब अपनी सेलिंग स्प्री को कंटिन्यू करते हुए foreign investors have pulled out. Foreign investors ने मार्केट से पैसा खींच लिया है, कितना? Nearly rupees 1200 crore from the debt market in the first two weeks of the month on higher fuel prices and possibility of rate hike by the US Federal Reserve. जैसे इंडिया में रिजर्व बैंक होता है, होता है वैसे यूएस में फेडरल बैंक होती है जो सारी बैंक्स को कंट्रोल करती है। तो यहाँ पर foreign investment foreign investment foreign investors को लग रहा है कि फ्यूल प्राइसेस बढ़ सकते हैं और रेट हाइक, यूएस का जो फेडरल बैंक है वो रेट हाइक कर सकता है, तो इसलिए उन्होंने अपना जो फंड है वो मार्केट से खींच लिया है ताकि उनको नुकसान ना हो। तो ये इस सेंटेंस का मतलब है। और यहाँ पर पुल्ड आउट और विड्रॉन, ये यहाँ पर करेक्ट मीनिंग इसके आएंगे। देखिए रीडिंग बहुत ज़रूरी है, रेगुलर बेसिस पे यदि आप रीडिंग करते हैं तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप काफ़ी आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि रीडिंग करने से एक सेंस क्रिएट हो जाता है कि किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ड नेचुरली जाएगा। तो रीडिंग करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर जैसे स्प्री है तो स्प्री का क्या मतलब है? सेलिंग स्प्री मतलब इंथुजियास्टिकली किसी काम को लगातार करना, हाइक का मतलब होता है बढ़ना, फेडरल रिजर्व, ये सारे वर्ड्स आपको तभी मिलेंगे जब आप रेगुलर बेसिस पर रीडिंग करेंगे। तो रीडिंग करना बहुत ज़रूरी है। अब हम देखते हैं second question, it would be too early to celebrate. ये ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर है, इसका मतलब ये है कि सेलिब्रेट करना काफ़ी जल्दी, ये जल्दबाजी होगी। सेलिब्रेट किसी भी चीज़ के बारे में करना काफ़ी जल्दबाजी होगी। It it would be too early to celebrate कि celebrate given the factors that.
देखिए गिवन का क्या मतलब होता है? गिवन का मतलब होता है इस चीज को कंसीडर करते हुए, ठीक है। सेलिब्रेट करना, सेलिब्रेट करना, सेलिब्रेट करना जल्दबाजी होगी इस चीज को मानते हुए, गिवन द फैक्टर्स दैट। अब यहाँ पर ये दैट क्या है? दैट है रिलेटिव प्रोनाउन और ये फैक्टर्स के लिए आ रहा है, ठीक है। फैक्टर्स दैट यानी यहाँ पर आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए। फैक्टर्स दैट कुछ भी, कोई भी वर्ब यहाँ पर आ सकती है। F P I flows do not look promising, तो factors that control F P I flows, यानी यहाँ पर एक वर्ड आपको ऐसा चाहिए जो फैक्टर्स से रिलेटेड हो। अब फैक्टर्स क्या करते हैं? फैक्टर्स किसी चीज को इन्फ्लुएंस करते हैं, कोई भी, कोई भी फैक्टर हो वो किसी भी चीज को इन्फ्लुएंस करते हैं, और इन्फ्लुएंस से रिलेटेड जो वर्ड है वो है अफेक्ट। अफेक्ट का मतलब भी प्रभावित करना होता है, इन्फ्लुएंस का मतलब भी प्रभावित करना होता है, तो ये दोनों वर्ड्स यहाँ पर आ सकते हैं, यानी ए और सी वर्ड्स यहाँ पर आ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा ए एंड सी, यानी 5 यहाँ पर आपका ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। द ट्रेंड में भी कंटिन्यू गिवन, देखिए फिर से आ गया गिवन, गिवन का मतलब होता है considering. The trend may be continue, may continue, the trend may continue given there are, ठीक है। अब देयर आर लगा हुआ है यहां पर, यानी यहां पर आपको जो नाउन चाहिए वो प्लूरल में चाहिए, ठीक है। That the US Fed, US Fed मतलब यूएस का जो फेडरल बैंक है, US Fed may hike rates further, मतलब इसमें एक ट्रेंड की बात हो रही है कि एक ट्रेंड कंटिन्यू हो सकता है ये मानते हुए कि यूएस फेडरल जो बैंक है वो रेट्स को, इंटरेस्ट रेट्स को हाइक कर सकती है। तो यहाँ पर प्लूरल में कौन सा वर्ड है? प्लूरल में एक्सपेक्टेशंस वर्ड है और एक्सपेक्टेशंस से रिलेटेड है होप्स। ये दोनों वर्ड यहाँ पर आपके रिलेटेड वर्ड्स हैं और मीनिंग के अकॉर्डिंग सही हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा थर्ड यानी बीडी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, total globe corporate in the solar sector, total globe corporate in the solar sector touch US dollar 5.3 billion in the first half of this year, up 15% over the last year. इस सेंटेंस को पढ़ने से क्या लग रहा है? इस सेंटेंस को पढ़ने से आपको ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है। Total globe corporate investment, corporate investment देखिए यहाँ पर इन प्रपोजिशन से भी पता पड़ रहा है कि यहाँ पर इन्वेस्ट या इन्वेस्ट से रिलेटेड वर्ड ही आ सकता है, because we invest in something. और किस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है? सोलर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है। कितना इन्वेस्ट हुआ है? टोटल 5.3 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट हुआ है। तो यहाँ पर आपका फंडिंग और इन्वेस्टमेंट यानी ए और बी यहाँ पर, अ, प्रॉपर वर्ड्स हैं, अ, रेगुलर वर्ड्स हैं, करेक्ट वर्ड्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ए और बी इसका सही आंसर आपका होगा।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, द लास्ट वीक और सो हैज बीन। अब देखिए हैज बीन के बाद यहाँ पर आपको क्या चाहिए, इट हैज बीन टफ, ठीक है, ये काफी टफ रहा है। It has been easy, it has been enjoyable, ये काफी एंजॉयबल रहा है। इट हैज बीन फुलफिलिंग, यानी यहाँ पर मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस तरह के स्ट्रक्चर्स में यहाँ पर हैज बीन के बाद आपको एक एडजेक्टिव चाहिए, ठीक है। इट हैज बीन सेटिस्फाइंग, इस तरह से बोल सकते हैं आप, तो ये सेटिस्फाइंग रहा है, ठीक है। With discussion the last week or so has been with discussions on the 1975 emergency. तो यहाँ पर हम ये बोलने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा लास्ट वीक, पिछला सप्ताह और उसके आसपास का जो समय है वो डिस्कशन से, उसमें काफ़ी डिस्कशन हुआ है, काफ़ी डिस्कशन हुआ है किस पर, 1975 इमरजेंसी के बारे में। तो यहाँ पर देखिए एक, एक प्रपोजिशन भी आ रहा है विद। अब विद के साथ आप कौन से वर्ड लगा सकते हैं, विद के साथ आप राइफ लगा सकते हैं, राइफ विद और रिप्लीट विथ। ये दोनों वर्ड्स मैंने क्यों चूज किए, क्योंकि राइफ के साथ विद आता है, रिप्लीट के साथ विद आता है, और इन दोनों का ही मतलब होता है फिल्ड विथ, इन दोनों का ही मतलब होता है फिल्ड विथ। तो ए और डी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, क्योंकि राइफ का मतलब ही होता है, अ, सब जगह फैला होना, वाइड स्प्रेड होना, फिल होना, भरा होना, और रिप्लीट का मतलब भी वही होता है। तो द लास्ट वीक और सो हैज बीन राइफ विथ और द लास्ट वीक और so has been replete with discussions on the 1975 emergency. तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। एक क्वेश्चन और देखते हैं, it was a key decision and was going to attention of people. अब अटेंशन यहां पर एक कीवर्ड है, going to what, going to मतलब गोइंग टू का मतलब है ऐसा होने वाला था। इट वाज ए की डिसीजन, ये की डिसीजन था, एंड वाज गोइंग टू, और इससे होने वाला था। It was a key decision और इससे होने वाला था, क्या होने वाला था, यहां पर दिया है अटेंशन ऑफ पीपल। तो अटेंशन ऑफ पीपल, अटेंशन को हम क्या करते हैं, अटेंशन को हम ड्रॉ करते हैं या अटेंशन को हम कैच करते हैं। ही कॉट माई अटेंशन, उसने मेरे अटेंशन को खींचा, उसने मेरे ध्यान को खींचा। तो कॉट अटेंशन के साथ दो ही वर्ड आ सकते हैं, कैच और ड्रॉ। चूंकि यहाँ गोइंग टू लिखा हुआ है तो गोइंग टू के साथ या वर्ब की थर्ड, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही दी है यहाँ पर, कैच एंड ड्रॉ दोनों का ही मतलब सेम होता है। यानी सी और डी यहाँ पर आपका आंसर होगा, आपका आंसर होगा फोर। तो ये है सही तरीका इन तरह, इस तरह के क्वेश्चंस को करने का। और इस सीरीज में sbi PO की जो सीरीज स्टार्ट की है, इसमें मैंने, मैं काफ़ी सारे क्वेश्चंस, काफ़ी सारे वैरायटी के क्वेश्चंस, टफ क्वेश्चंस जो स्टूडेंट्स को बहुत टफ लगते हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, क्लोज टेस्ट, ये सारे, अ, अ, सारे पार्ट्स मैं इसमें लूँगा।
और इसको यदि आप टेक्स्ट फॉर्म में पढ़ना चाहते हैं आंसर्स के साथ, काफ़ी सारे क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो मेरे ब्लॉग सेक्शन पर आप जरूर जाइए EXAMINEE.IN वेबसाइट पर, और उन ब्लॉग्स को पढ़ के भी आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। उनको आप मोबाइल पर भी देख सकते हैं, लैपटॉप, पीसी या टैबलेट पर भी देख सकते हैं। तो मेरे ब्लॉग्स आप ज़रूर पढ़ें, यहाँ पर मैं आपसे बार बार बोल रहा हूँ, इन ब्लॉग से आपको काफ़ी फ़ायदा होगा और ये अपडेट होते रहेंगे। इस वेबसाइट पर जाना है आपको और आपको साइन अप या लॉगिन नहीं करना है, सीधा जाके आपको ब्लॉग सेक्शन में जाना है और इस सेक्शन में जाके इन ब्लॉग्स को आप पढ़ सकते हैं। कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हैं इस वीडियो क्लास के बारे में, कोई भी कमेंट आप करना चाहते हैं तो ज़रूर ज़रूर आप कमेंट करिए, पॉजिटिव कमेंट करिए और मुझे बताइए कि किस तरीके से हम आपकी हेल्प कर सकते हैं इंग्लिश सेक्शन को क्रैक करने में आ, सभी banking exams में। और आप यदि हमारा online course, online video course join करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। ये ऑनलाइन कोर्स जो रहता है बैंक po का, ये पूरा एक साल का रहता है और इसमें Pre, Mains, GDPI, descriptive सब कुछ कवर रहता है। और इसके थ्रू इसको आप पढ़ते हैं, फॉलो करते हैं तो इंग्लिश सेक्शन आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा और उसको आसानी से आप निकाल पाएंगे। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.